Assalamu alaikum students hope so you all will be fine today's lecture is about exercise 1.3 and question number 3 इसका given है हमारे पास इसको start करने से पहले first of all आपको मैं कुछ science related information देना चाहूँगी जैसे कि हमारे पास sign है plus और minus के तो plus plus का मतलब है plus जैसे कि मेरे पास दो value plus में है तो उसका answer भी plus में आएगा ठीक है plus plus किसके एकवल होगा plus के इस तरह minus minus किसके एकवल होगा plus के फिर minus plus किसके एकवल होता है minus के और plus minus किसके एकवल होता है minus के for example मेरे पास दो values है plus 2 plus 2 तो plus plus क्या होता है plus it means हम इन दोनों को क्या करेंगे plus two plus two क्या आ जाएगा four इसी तरह से ये दो values अगर minus में हो मेरे पास जैसे minus two minus two तो minus minus भी क्या हो जाएगा plus ठीक है तो इनको plus करेंगे two plus two क्या आता है four और sign आप आपने कौन सा लगाना है इन दोनों में से जो बड़ी value के साथ है लेकिन यहाँ पर तो दोनों same values है दोनों के साथ minus है इसलिए answer में भी minus आएगा इसी तरह एक value plus minus की लगाए और दूसरी value plus की तो minus plus क्या होता है minus it means हम इन दोनों को क्या करेंगे minus तो two minus three के आता है one तो अब इसके साथ sign कौन सा लगेगा जो बड़ी value के साथ sign होता है बड़ी value के साथ plus है तो sign में यहाँ पर भी क्या लगेगा plus का तो plus यहाँ पर लगाए यहाँ ना लगाए इससे कोई फरक नहीं पड़ता इसी तरह अगर next for example में पास plus और minus की दो values है जैसे plus two minus four ठीक है तो क्या होगा plus minus क्या होता है minus तो इसमीन हम इन दोनों को आपस में minus करेंगे तो four में से two minus करेंगे क्या आ जाएगा two और sign इसके साथ answer में कौन सा लगेगा जो के बड़ी value के साथ है बड़ी value four है उसके साथ minus है तो answer में भी क्या आ जाएगा minus यहाँ पे देखें दोनों value से में दोनों के साथ plus है तो answer में भी plus लगेगा तो हम वो लगाएं या नालगा उससे फर्ट नहीं पड़ता तो यह कुछ चीज़ें थी जो आपको इस exercise को start करने से पहले पता होनी चाहिए थी so अब इसका first part हम start करते है जो मेरे पस given है अब यहाँ पे first part में है A तो सबसे पहले A matrix इसकी जगा पे लिख लेते है A की जगा पे इसका matrix लिख लिख लेंगे minus 1 2 जो के given है 2, 1 उसके बार plus है तो वो as it is और next जो matrix है वो भी as it is ठीक है और यहाँ पे आप equal लगाएंगे equal must लगाना है वहना आपके marks deduct हो जाएंगे अब meet में क्या है plus और दो matrix हैं तो it means आप इन दोनों matrix को plus करेंगे ठीक है इनकी values को तो अब आप वो कैसे करेंगे इसकी first value इसके साब plus करेंगे इसकी second value इसकी second value के साथ third value इसकी third value के साथ और fourth value इसके साथ ठीक है तो हम पहले minus one को किसके साथ minus one फिर यह plus का sign और इसकी जो first value है वो लिखेंगे इसी तरह इसकी second value two mid में space रखनी है फिर यह plus और इसकी second value क्या है one इस तरह इसकी third value two, फिर mid में क्या है plus, फिर इसकी जो third value क्या है, one फिर ये fourth value one फिर ये plus का sign और इसकी fourth value क्या है, one equal, आप देखें minus plus, क्या होता है, minus तो इन दोनों को minus करेंगे क्या आएगा, zero, और zero के साथ आपको पता है, कोई भी sign नहीं लगता इसी तरह two plus one क्या होता है, ये तो simple आपको पता है three, और बड़ी value उकसा plus है, तो plus लगाएंगे लेकिन यहाँ पे हम plus नहीं लगाएंगे यूँकि plus लगाएं या ना लगाएं, उसे कोई फर्द नहीं पढ़ता, फिर two plus one भी क्या आता है, three, और one plus one क्या हो जाएगा, two ये एक simple question, next है part two, तो b है सबसे पहले तो आप b की value लिखेंगे, यानि b matrix लिखेंगे, given है जो हमार पास plus है as it is और second matrix भी as it is अब इसी तरह mid में plus है तो इन दोनों matrices को matrix को plus करेंगे, तो सबसे पहले one plus, इसकी first value क्या है, minus two, अब यहाँ पर मैं minus two लिख दूँ, तो दोनों sign अकर्थिया आ गया है, तो हम इनको separate करने के लिए यहाँ पर bracket लगा देंगे, ठीक है, इसी तरह ये minus one फिर ये plus, इसकी जो यानि इसकी ये value और ये value आपस में plus हो जाएंगे, अब आप सोच रही होंगे, यहाँ पर space हम ने क्यों ने छोड़ी, क्यूंकि space हम तब छोड़ते हैं, जैसे कि मैं आपस दो columns होते हैं, यहाँ पर तो एक ही column given है, इस column value value के साथ मैंने आपस में plus किया, ठीक है, अब आप देखें, जब दो साइन अगठे आजेंगे न हमरे पास, तो सबसे पहले हम उनको simplify करेंगे, जैसे के one as it is plus minus, क्या हो जाता है minus, फिर two आप लगाएंगे, अच्छा, आप सोच रही होंगे कि हम यहाँ पर direct कर सकते हैं direct भी कर दें, लेकिन मैं आपको ज्यादा समझाने के लिए, असानी से यह मैं आपको इस तरह से समझा रही है ठीक है, यहाँ पर minus one plus three, अब यह दोनों sign तो separate है ना हमरे पास तो it means हम इनको direct भी simplify कर सकते हैं तो plus minus, minus क्या answer आता है, minus करने पर two, और बड़ी value उक्सार प्लास है तो plus two इसी तरह आप यहाँ पर इसको भी simplify करना है ना, तो one minus two क्या आजएगा, minus one और minus मैंने यहाँ पर क्यों लगा है, क्योंकि बड़ी value two है, उसके साथ minus है, इसलिए answer में minus आएगा, तो minus one answer है, और यह two as it is यह हमारे पास इसका answer आएगा, ठीक है आप इसको वैसे यह step skip भी करके direct कर सकते हैं, जैसे के plus minus minus, तो one minus two क्या आजएगा one, और बड़ी value two है, उसके साथ minus है, तो answer में भी minus आएगा, ठीक है, आप इसको direct भी स्तरह से कर सकते हैं next, third part है इसका हमारे पास तो सबसे पहले C है, तो C का matrix है आप लिखेंगे, जो हमारे पास given है तो equal as it is तो यहाँ पे C की जगा हम उसका matrix लिखेंगे क्याएगा, one minus one, two इस तरह plus as it is अब यह matrix भी as it is हमारे पास, minus two one, three equal as it is अब यह तो नों matrix भी इनके मिर्ड में plus है, तो इसमें यह plus होंगे तो कैसे होंगे, one plus, इसकी first value क्या है, minus one इस तरह फिर मिर्ड में space रखेंगे युकि आप second column वाली value को हमने लिखना है तो इसलिए मिर्ड में space रखेंगे आप फिर minus one plus, इसकी second value क्या है, one इस तरह आप third column को हमने लिखना है तो इसलिए फिर मिर्ड में space रखेंगे फिर इसकी third value क्या है, two plus, इसकी third value क्या है, three अच्छा, plus minus क्या होगा, minus तो one minus two आजएगा साइन जब हम simplify करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं one minus two, तो यहाँ पे minus करने पे क्या आजएगा two में से one minus करें, one और बड़ी value two है, उसके साब minus है, तो answer में भी क्या आएगा, minus one तो यहाँ पे इसका answer minus one इस तरह plus minus अच्छा, यहाँ पे आप देख सकते हैं, दोनों sign अकठी आगया ना, इसलिए हम उसको simplify करने के लिए हमें एक extra step चाहिए, जैसे के मैंने आपको यहाँ पे explain किया, ठीक है वो आप इसी तरह rough work करके कर सकते हैं यहाँ आप calculator पे direct भी कर सकते हैं अच्छा, यहाँ पे तो separate है न, sign mid में है, excited पे है इस तरह आप इसको एक step में कर सकते हैं प्लस माइनस माइनस 1 माइनस 1 क्या आता है, 0 इसी तरह यह तो simple है 2 प्लस 3 क्या आजएगा